हालो फ्रेंज्ट्स वेल्कम ती रेसिपी आज मैं आपको एक बदाम की रेसिपी बताने वाली हूँ जो की एक स्नैक है और उसे आँ चाय के साथ काकर उसका आनंद ले सकते हैं तो यह मैं बनाने वाली हूँ मसाला आलमेंड्स तो आएए देखते हैं इसे कैसे बनाया जाता ह प्राइड आलमंड्स बनाने के लिए मैंने लिए हैं आधा कप बदाम, 1 टी स्पून कॉनफलोर और 2 टी स्पून बेसर, 2 पिंच नमक, 2 पिंच लाल मिर्च और 2 पिंच बेकिंग पाउडर और बेसर का और और कॉनफलोर का पेश्ट बनाने के लिए पानी तेल यूज करेंगे हैं उसे तलने के लिए आप एक पाउड में बेसर और कॉनफलोर को डालेंगे हम घ्स थान इसमें आड़ करेंगे नमक, मिर्च और बेकिंच पाउडर इसे हलका सा मिक्स कर लेंगे हम अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसे एक स्मूध गोल बनाएंगे गोल को हमने काफी गाड़ा नहीं रखना है थोड़ा पतला करेंगे हम इसे थोड़ा थोड़ा पानी डालकर करेंगे से यह देखिए हमने काफी पतला गोल बन एक गढ़ाई में तेल डालकर उसे हाई फ्लेम पर काफी तेज गरम करें लगभग तीन मिनिट के लिए तेल तेज गरम हो गया है अब हम अपने बेशन के बनाये मिक्स्चर में बदाम को डिप करके इस तरह से अब इसे गरम तेल में डाल देगे सबी बदाम को मिस तरह से डिप करके एक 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 डालते जायेंगे और मीडियम प्लेन पर हमें फ्राइ धालेंगे जब तक कि यह गोल्डन ब्राउन ना हो जाए गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं हमारे बदाम, अब हम इने पैन से बाहर निकाल लेंगे, लीजी हमारे बदाम पिल्कुल खाने के लिए तयार हैं, अब आप इने इन पर चाट मसार डाल कर चाय के साथ कॉफी के साथ खाकर इनका आनंद लें, खाकरो खाय की चीछ कुरी से बदाव हो